नमस्कार मेरे चैनल पे आप सब का बहुत बहुत स्वागता है आज मैं आपको किचन के लिए एक बहुत ही आसा ये पॉलिथीन होल्डर बनाना बता रहे हूं ये देखिए इसमें हमने इस तरह से उन से बनाया जाली गाला ये और ये देखिए यहां से हम इसको पॉलिथीन अराम से निकल रहे हैं और ये जगह भी कम गेरता है देखने में भी सही लेकिन ये बनाना बहुत ही आसान है इसको इसमें धेखिक उत्य चूड़ी के ऊपर बनाया हुए तो आईये इसको बनाना शूरु करते हैं तो इसके लिए देखिए मुझे में यह एक चूड़ी चाहिए मैं रबर चाहिए च्रोश टूख में जो है वह फोर एमम के लिए और जो उन है इसमें मैंने इस तरह की लिए यह कोई भी आप बची हुई घर में बची हुई उन है उससे बना सकते हैं इसको मैंने दो गोलों को एक साथ करके इस तरह से चला है तो आएए इसको बनाना शुरू करते हैं वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो आएए जी शुरू करते हैं इसे बनाना शुरू करते हैं, इसके लिए देखिए मैने दो धगों को इस तरह जोड़ा, आप सिंगल धगों के साथ भी से चला सकते हैं, तो इसको इस तरह लेंगे, और यह मैने चूड़ी लिए, चूड़ी आप कोई भी पुरानी चूड़ी ले सकते हैं, कांच की इस तरह की मैटल की कोई भी पुरानी चूड़ी लें, या रिंग लें, या कड़ा लें, जो भी आपको पास एवेलेवल हो, और उन आप कोई बची हुई उन से इसको बना सकते हैं, इस तरह से इसमें ऐसे गाठ लगाएंगे, और धाग्य को इस तरह, यहां से इसको पकड लेना है, फिर से हमने इसको निच्चे से निकालेंगे इस तरह से, पूरा हम इसको चूड़ी को इस तरह से निच्चे से निकालके ऐसे और कवर करतेंगे उन के साथ, तो मैं यह सारा कवर करके आपको यहां के इसको जोड़ना बताती है, यह देखिए मैंने इसको पूरा क चोड़ी को और यह इस तरह से दिखाई दे रहे हैं अब मैं इसको यहां से slip stitch के साथ जोड़ लूगे यह देखी ऐसे यह हमारी इस तरह से दिखाई दे रहे हैं अब मैंने इसमें एक दो तीन चार पांच चेन ले ली मैंने और यहां से मैं कांट करूंगी यहांसे एक दो तीन चार चो तो तीन में हमें इस तर्हेस को सिंगल क्रोशेट से जोड़ दो तेन अब फिर से हमें 5 चेन लूगी ही 3,4,5,5 चेन और फिर से हमने चोत्ते द और यह चेन स्पेस है दो जोड़ना है 1, 2, 3, और यहां से हमारा यह चोगधा तरह सी जोड़ेंगा और फिर से 1, 2, 3, 4, 5, और यहां से हमने 1, 2, 3, 4, यह पूरा राउंड आप यह तरह से कमप्लीट करेंगे तो मैं यहां के आपको फिर से दिखा दिखेंगे मैंने इसका यह राउंड कम्प्लेट कर लिया और यह हमार पास इस तरह से जाली दिखाए दे रही है यह देखिए ऐसे यह जाली बन गी है तो मैंने यह पांच चेन ली है यहां पर और इसको अब मैं यहां से देखिए यह हमारा यह गैप है यहां पर और इसको मैंने यहां स से इसमें सिंगल क्रोशेट कर दिया अब ये हमारा पहला रौंड कंप्लीट हो गया अब मैंने इसमें दूसरा रौंड शूर करना है दो ती chalасть और यहांते हमने इसमें जाली बना ली फिर से lima đ deficitasm . एक दो तीन चार-फांच पांच चेन और यहां सिसमें जाली बनाई ठीके जी पूरा रॉंड रॉंड हूं उसी तरह से कंपलीट करते जाएंगे तीन चार-फांच पांच चेन और इस से नायकी अपने इच्छ चाहें आप जितने जाहें इतनी बड़ी लंबाई का बना सकते हैं, जिसमें आपके ये प्लास्टिक के जो पॉलिथीन है, वो इसमें अराम से रखे जाएंगे, तो आपकी मर्जी है, जितना मर्जी बड़ा बनाएं, मैं थोड़ा से बड़ा बना के आपको फिर दिखाते हैं, जी देखेजी, मैंने य और लंबा चाहें बना सकते हैं, जितना आपकी रिक्वाइर्मेंट है, तो अब देखिए, इसको हमने कैसे करना है, यहां पे जैसे में इसको यहां पे ले आई हूं, जाली बिनाते हुए, वही सेम परसे से, तो यह अब मैंने एक रवट लिये, यह थोड़ा लूज हैं, दो चेंद लेंगे, यह रवड है, रवड के अंदर से निकालते हुए, इसको इस तरह से लेने के अब हमने फिर से दो चेन लेनी है एक दो दो चेन लेके अब इसमें आग्गे यहां जाली में यहां पे चोड़ना है अब फिर से हमने एक दो दो चेन लेंगे और इसके साथ हमने इस तरह से वही जैसे हमने चूड़ी में किया था वैसे ही इसमें करेंगे और यहां स यह फिर इसको यहां से जोड़ेगे अब फिर से हमने एक दो दो चेन ली यहां से इसको जोड़ा फिर दो चेन ली और इसको अगय इस वाली जाली से यहां जोड़ागे एक दो दो चेन और यहां से इसको जोड़ेंगे और फिर हमने एक दो दो चेन लेनी है और यहां से जोड़ेंगे और एक दो दो चेन लेनी है यहां से यह देखें इस तरह से होजेगा हमार पस अब हमने फिर से एक दो दो चेन लेनी है और यहां से इसको इस तरह जोड़ देना ये देखे ये हमारी पास उपर से ऐसे आजाएगा ये ऐसे इस तरह से ठेखे ये देखे इसको हम यहां से इसको गांट लगानी है हमने इसको देखिए जब हम इसमें डालेंगे तो यह ऐसे खुल जाएगा और यह इसमें डालके और यह फिर इस तरह से दिखाई देगा रवड आप छोटी डालना चाहिए डाल सकते हैं बड़ी डालना चाहिए डाल सकते हैं इस तरह से दिखाई देगा अब हमने इसमें चाहें तो रूपर से बना लें इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए तो देखते हैं ये देखिए हमारा ये जो धागा है जब हमने इसमें दो चेन बनाई इस तरह से तो ये हमारा इस साइड में इस धागे को हमने उधर लेके जाना है तो इसको यहां स से खींचते हुए धागे को हमने ऐसे ले के आगे दागे को परसे ले ले यहां से इस तर देखे आप हमने इसमें सिंगल क्रोशेट करने इस तरह से अब आप इसमें से हर एक में से सिंगल क्रोशेट करते जाएंगे और इसे कवर कर देंगे आप चाहें तो इतना इसमें से ऐ sещngle crochet कर सकते हैं कि यह ब्लैक Mythical तिकाहीं ना दे यह इसके साथ कहार रवन की नहीं तो मैंने ब्लैक ले और मैं अब इसको कवर करोंगे कवर करके यहां कर दिखाते ऑपको यह तह Müु इसकी यहां पे मैश को लेया हैं यहां बनाते हुए और यहां पे मैश को स्लिप स्टिच से इस तरहें जोड़ दोगे ठीक है अब मैं इसमें एक दो दागा खुलते हैं थोड़ा तेन चार पांथ छे साथ आठ नो दस दस मैंने ले लिए चेन और यहां से इसकों में इस तरहें से करता हूंगी और यह देखिए यह हमारा लटकाने के लिए हो जाएगा और इसको इससे अच्छी तरह से लटका सकते हैं तो अब इसमें थोड़ा सा यह हमने इस तरह कर लेने और इस दागे को हम इसी में अंदर खतम करेंगे चाहें तो सुई दागे से करें चाहें इसी के साथ करें आपकी अपने इच्छा हैं इस तरह से लिपते हुए इसे अंदर खतम कर देंगे दागे को और यह देखिए सुई दागे इसको काट देंगे केंची से एक पर यह और काट लगा लेते हैं फिर इसको काट देते हैं ज्यादा बढ़ा हो गया इस तरह से और यह धगा हां इससे काट देंगे यह देखिजी हमारा यह पॉलिथेन डालने के लिए त्यार हो गया तो उमीदे आपको यह असान लगाऊगा और पसंद आएगा तो मिलते अगली वीडियो में धन्यवाद कि अढ़ा घए करें इसकोण में अन्यवार गयाद वीडियोगा पाक्ष्णार इसकोण गया यह जम्याद आए रटाने के दिसकोण पॉटे नचे दोसे हीज़ाद